Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर थर्टी, साइंस सब्जेक्ट की है बेटा, तीन तारीख की है और सेवन्थ क्लास के बच्चों के लिए है, ठीक है। जिसमें हमारा जो चैप्टर चला हुआ है लाइट, उसी को आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं। इसमें अभी तक हमने बेटा मिरर के बारे में जाना था और वो भी प्लेन मिरर के बारे में और फिर स्फेरिकल मिरर के। अब हम इसके बारे में जानेंगे, लेंस के बारे में जानेंगे इसमें, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं अच्छे से। समझ आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना बेटा, और चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करना। देखो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये एक तरीके का लेंस है बेटा, जिससे यहाँ पर ये अक्सर हमें दिखाई नहीं दे रहे, लेकिन इसमें हमें स्पष्ट नज़र आ रहे हैं, ठीक है। तो today Manish along with his friends was using the magnifying lens to observe the body parts of a cockroach. तो मनीष क्या करता है अपने फ्रेंड्स के साथ एक मैग्नीफाइंग लेंस, मैग्नीफाइंग लेंस इस तरीके का होता है, उसका प्रयोग कर रहा है कॉकरोच के छोटे-छोटे पार्ट्स को देखने के लिए। मनीष नोटिस करता है that without the magnifying lens he could not see the cockroach body parts properly. तो अगर वो मैग्नीफाइंग लेंस का प्रयोग नहीं करता तो वो कॉकरोच के जो पार्ट्स हैं, बॉडी पार्ट्स, उनको अच्छे से नहीं देख पा रहा है। Let us try to find out the reason for this. तो चलिए उसका कारण क्या बेटा, उसको समझने की कोशिश करते। तो ऐसा इसलिए क्योंकि जो मैग्नीफाइंग लेंस है वो छोटी से छोटी चीज़ों को बड़ा करके हमें दिखाता है। मैग्नीफाइंग लेंस क्या होता है? The magnifying glass is actually a type of lens. वो एक तरीके का लेंस ही होता है। It is use to read very small print, जो कि बहुत छोटे-छोटे अक्षरों को पढ़ने में यूज होता है। Lenses are widely used in spectacles. जो लेंस होते हैं बेटा, ज़्यादातर आप देखते होंगे जो स्पेक्स लगाते हैं हम, उनके अंदर लेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। टेलीस्कोप के अंदर छोटी वस्तुओं को देखने के लिए, माइक्रो, माइक्रोस्कोप छोटी वस्तुओं को देखने के लिए बेटा, टेलीस्कोप में जो दूर की वस्तुओं को देखने के लिए, ठीक है, दूरबीन वगैरह हो गए जो। Lenses are transparent and light can be pass through them. और बेटा लेंस, आप एक बात देखो, दर्पण जो थे बेटा, दर्पण में क्या होता था, सिर्फ एक साइड से प्रकाश जाता था और वापस उसी में आ जाता था, क्योंकि उसके पीछे से वो ओपेक था, पारदर्शी नहीं था, ठीक है। लेकिन ये पारदर्शी है, ट्रांसपेरेंट है, इसमें से प्रकाश जो है पास हो सकता है, आर पार जा सकता है, ठीक है। Light can pass through them, इसमें से आर पार जा सकती है, तो इसलिए ये क्या है, ट्रांसपेरेंट है। अब देखो दो तरीके का होता है बेटा ये भी, कन्वेक्स लेंस और कनकेव लेंस। जैसे कि कनकेव मिरर और कन्वेक्स मिरर था, ऐसे ही यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये दो, ये क्या है बेटा, एक तरीके का लगा लो आप, ये मिरर है कन कन्वेक्स, ऐसे ये भी एक मिरर लगा लो कन्वेक्स, दोनों के मिलाने से क्या बन गया, कन्वेक्स लेंस बन गया, ठीक है, ऐसे समझ सकते हो।
Those lens which feel thicker in the middle than at the edge are on the convex lens. जो बेटा मिडल से हमें मोटे नज़र आते हैं और हम उनको स्पर्श करके देखें तो किनारों से हमें वो पतले नज़र आते हैं, तो ऐसों को हम क्या बोलते हैं? Convex lens. एक कन्वेक्स लेंस कवरेज यानी कि क्या करता है? कन्वेक्स लेंस कन्वर्जिस यानी कि बैंड्स इनवर्ड। कन्वर्जिज का मतलब क्या होता है? अंदर की तरफ मोड़ देता है किसको? The light generally falling on it, जो कि लाइट इस पर पड़ती है। Therefore it is called the converging lens. जैसे कि ये पिक्चर में दिखाया बेटा, यहाँ से प्रकाश आया, इसने क्या किया, इसको एक पॉइंट पर, एक बिंदु पर कन्वर-, कन्वर्ज कर दिया, यानी कि केंद्रित कर दिया, ठीक है। तो इसलिए इसको कन्वर्जिंग लेंस भी बोला जाता है। कनकेव लेंस क्या होता है बेटा? Those lens which feel thinner at in the middle, जो कि किन-, बीच में से हमें कैसे नजर आते हैं? पतले नजर आते हैं। Then at the edge are concave lens, और जो किनारों से क्या होते हैं? मोटे नजर आते हैं, तो उनको हम कनकेव लेंस बोलते हैं। कनकेव लेंस डाइवर्ज कर देता है, यानी कि बैंड आउटवर्ड, ये बाहर की तरफ उसको फैला देता है। द लाइट फॉलिंग और जो भी लाइट इसके ऊपर पड़ती है, जैसा यहाँ पर दिखाया बेटा, ये प्रकाश गया, यहाँ से ये क्या करेगा, इसको फैलाता चला जाएगा ऐसे, और इसने इसको एक पॉइंट पर केंद्रित कर दिया था, तो therefore it is called diverging lens. तो इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं? डाइवर्जिंग लेंस बोलते हैं, ठीक है। अब बेटा देखो इमेज किस तरीके से बनती है इनके, इमेज फॉर्म बाय लेंसेज। तो कन्वेक्स लेंस क्या करता है? एक convex lens form real and inverted image. वहाँ पर तुमने देखा था कन्वेक्स मिरर में क्या था, वर्चुअल एंड क्या थी, इरेक्ट, उसमें वर्चुअल और इरेक्ट इमेज थी, मतलब सीधी थी और आभासी थी। लेकिन इसमें कन्वेक्स क्या कर रहा, उल्टा कर रहा है, क्योंकि ये लेंस है, वो क्या था, मिरर था। ये चीज़ का ध्यान जरूर रखना है कि कन्वेक्स मिरर पूछा है या लेंस पूछा है। तो कन्वेक्स लेंस क्या करता है, रियल और इन्वर्टेड इमेज को फॉर्म करता है। But when an object is placed very close to the image formed is virtual, erect and magnified. लेकिन अगर हम उसको इमेज को बहुत पास में रख देंगे, देखो ये दूर थी तो बिल्कुल ये क्या था बेटा, रियल थी और क्या थी, उल्टी इमेज बनाई थी। लेकिन हम पास में ले आएँगे तो हमें क्या करता है बेटा, ये काफ़ी बड़ी इमेज बना कर देता है। यहाँ पर कटा हुआ है वो, लेकिन इतनी बड़ी हमें यहाँ पर क्या मिलती है, उसकी इमेज भी मिलती है, और वो वर्चुअल इरेक्ट होती है और मैग्नीफाइड होती है। फिर when convex lens is use to see object magnified it is called as magnifying glass. लेकिन बेटा जब हम कन्वेक्स लेंस का प्रयोग किस लिए करते हैं, मैग्नीफाई करने के लिए, किसी चीज़ को बहुत बड़ा करके देखने के लिए, तो हम इसको क्या बोल देते हैं, मैग्नीफाइंग ग्लास का नाम दे देते हैं। जैसा कि हमें इसमें दिखाएगा, बहुत ही बिल्कुल पास में लाके हमने जब देखा तो ये मैग्नीफाइंग ग्लास का काम कर रहा है, ठीक है। उसके बाद बेटा कनकेव लेंस, एक concave lens always form erect virtual and smaller image than the object. Concave lens बेटा क्या करता है, वो काम करता है जो कि कनकेव, अ, कन्वेक्स मिरर करता था, ठीक है। यहाँ पर वो कनकेव लेंस करता है, तो कनकेव लेंस क्या करता है, वर्चुअल बनाता है, छोटी इमेज बनाता है ऑब्जेक्ट की और सीधी इमेज बनाता है। यहाँ पर आपको दिखाया गया जितनी मोमबत्ती की लो थी बेटा उतनी दिख रही है, सीधी दिख रही है, ठीक है, और वो रियल नहीं है, हम उसको क्या कर सकते हैं बेटा, स्क्रीन पर ऑब्टेन नहीं कर सकते किसी भी, जैसे यहाँ पर ये दिख रही है ना, इस तरीके से इसको ऑब्टेन नहीं कर सकते। ओके, अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन बेटा। देखो, state two differences between a convex and a concave lens. तो कन्वेक्स और कनकेव लेंस में डिफरेंस बताने हैं दो कोई भी। तो देखो क्या करोगे बेटा, आपको कैसे लिखना है, इस तरीके से यहाँ पे कन्वेक्स लेंस लिखोगे, यहाँ पे कन्वे कनकेव लेंस लिखोगे, फिर यहाँ पर वन पॉइंट डालोगे, यहाँ पर भी वन इसका, फिर टू, फिर टू, ऐसे थ्री और थ्री, इस तरीके से आप डाल दोगे। तो क्या लिखोगे बेटा पहले पॉइंट में, फर्स्ट लिखोगे those lens which feel thicker in middle than at edge are on the convex lens, ठीक है। इसमें क्या लिखोगे, first those which feel thinner in the middle than at the edge are concave, concave lens, ठीक है। सेकंड पॉइंट लिखोगे बेटा यहाँ से कि एक convex lens converges the light generally falling on it, ये लिखोगे concave lens diverges the light falling on it, ठीक है। ये दूसरा पॉइंट इसका हो जाएगा, इस वाले का। फिर आप इसको चाहो तो यहाँ पर एक एक क्या करोगे, कनकेव कन्वेक्स लेंस का बना दोगे, यहाँ पर कनकेव लेंस का बना दोगे, तीन तीन पॉइंट आपके बन गए इजीली, ठीक है। और ये वाला डायग्राम भी चाहो तो ये वाला भी बना सकते हो दूसरे पॉइंट में, ठीक है। उसके बाद बेटा आपका सेकंड क्वेश्चन का है, which type of lens form always a virtual image. किस तरीके का लेंस जो है वो वर्चुअल इमेज फॉर्म करता है। तो देखो बेटा कौन सा करता है, कनकेव लेंस। हमने देखा वर्चुअल सदैव ऑलवेज, ठीक है। तो आप लिखोगे concave lens form always a virtual image, ये काट दोगे, ठीक है, ये आप पूरा लिख दोगे यहाँ से, concave lens always form forms always a virtual image. मैं दोबारा लिख के दिखाऊं, नहीं तो आप यहाँ से भी लिख दो। देखो concave lens always forms a virtual image, okay. फिर बेटा एक convex lens used as a magnifying glass, ये सही है या गलत? तो बेटा ये बात सही है, तो हम इसको ट्रू करेंगे, ओके। ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ आपको समझ आई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना बेटा, और अगर समझ आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। इस वीडियो में इतनी, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.